हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GS crux में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि Bal Swaraj Portal ने बताया है कि लगभग दस हज़ार बच्चों को इमीडिएट प्रोटेक्शन और केयर की ज़रूरत है कि जो कि ऑर्फन हो गए, जिनके माँ या बाप जो है या पिता या फिर दोनों जो है उनकी डेथ हो गई है। तो Bal Swaraj Portal क्या है, इसे कौन बनाया है और ये इतनी जिम्मेदारियों से इनकी प्रोटेक्शन क्यों कर रहा है? क्योंकि अभी अभी कुछ दिन पहले जो है न्यूज़ में था कि ministry of women and child जो, जो डेवलपमेंट है उसने बताया है कि फाइव सेवेंटी सेवन बच्चे जो हैं वो ऑर्फन हुए हैं। According to him, according to ministry, only five hundred seventy seven childrens are being affected by the Covid. लेकिन Bal Swaraj Portal is saying that about ten thousand childrens are in need of special protection and care. तो कितना अंतर है इन दोनों के डाटा में और ये किस प्रकार जो है मैनेज होने वाला है, कैसे इनकी ट्रैफिकिंग होने वाली है, कैसे इनको जो है इनका व्यापार होने वाला है। बिल्कुल तो देखते हैं हम एक एक करके सारी चीज़ें समझते हैं और इस पर निष्कर्ष निकालते हैं क्या इसका हल होना चाहिए और किस प्रकार जो है गवर्नमेंट इसको टैकल करने की बात कर रही है। तो Bal Swaraj Portal जो है इसमें इसने बताया है कि दस हज़ार चिल्ड्रंस को जो है वो स्पेशल नीड्स है, प्रोटेक्शन की ज़रूरत है उनको। और इस सर्वे में जो है पता चला है कि ये ज़ीरो से सेवनटीन ईयर के बच्चे को ये लोग काउंट कर रहे हैं और जो ऑर्फन हुए हैं उसके ऊपर बच्चे जो है ऑर्फन हुए हैं, माँ बाप मर चुके हैं, लेकिन जो है ऐसा नहीं है कि वो किसी गवर्नमेंट जॉब में जो है सेलेक्टेड थे इसलिए उनको काउंट नहीं किया गया। वो भी बच्चे ही थे जो कि बिना किसी सपोर्ट के वो माँ बाप के सहारों पे ही जी रहे थे, लेकिन जब वे चले गए तो उनका तो अब कोई नहीं रहा, तो उनके लिए कैसे मैनेज करना है ये सारी चीज़ें, उनको छोड़ के जो है यहाँ दस हज़ार बच्चों को बस काउंट किया जा रहा है जो ज़ीरो से सेवनटीन ईयर के बीच में है। COVID-19 पेंडेमिक जो है मार्च 2020 से इसे काउंट किया जा रहा है कि टेन थाउजेंड बच्चे मरे हुए हैं। अब Bal Swaraj Portal के बारे में हम देखते हैं, इसे क्रिएट किसने किया है। इसने क्रिएट किया है national commission for protection of child right, NCPCR ने इसे बनाया है। अब इसका सिग्निफिकेंस देखें तो NCPCR जो है इसकी ये अथॉरिटी है कि ये जो है डेवलप करे, अपने जो है पोर्टल बनाए और ऐसी चीज़ें बनाए जिससे कि बच्चों को का, को जो है मॉनिटर किया जा सके कि उनका कहीं व्यापार तो नहीं हो रहा है, जो लॉस्ट बच्चे हैं उन्हें कैसे ढूंढा जाए। तो ये सारी चीज़ें जो है सेक्शन 109 जो है Juvenile Justice Act 2015 में जो ये बना था, एक्ट से आया था, इसमें एक सिग्निफिकेंट चेंज आया है। अभी करंटली न्यूज़ में था, आप जो है पिछला वीडियो उठा के देख सकते हैं। दो महीने पहले शायद जो है ये जो जुवेनाइल जस्टिस में क्या अमेंडमेंट किए गए हैं उसको आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि वहाँ से भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो ये जुवेनाइल जस्टिस के सेक्शन 109 में लिखा गया है कि अपना जो है इनको बच्चों के प्रोटेक्शन के लिए ये कुछ ऐसा डेवलप कर सकते हैं जिससे जो है आ, इनको प्रोटेक्शन मिल सके। उसी के बेस पे जो है इसे Bal Swaraj Portal को बनाया गया है और जो प्रॉब्लम्स बढ़ रही हैं उसको कैसे टैकल किया जाए वो Bal Swaraj Portal जो है इसको निगरानी कर रहा है। अब ऑब्जेक्टिव इसका देखें तो बाल स्वराज जो पोर्टल है ऑनलाइन ट्रैकिंग और real time monitoring in childrens की रखता है, जो कि लॉस्ट हैं, खो गए हैं कहीं, अपने माँ बाप से जो है बिछड़ चुके हैं या फिर उनके माँ बाप जो है मर चुके हैं। अभी की कंडीशन में देखें तो COVID-19 के कारण जो है डेथ हुई है माँ बाप की, तो इसलिए बच्चे जो है अनाथ हो गए हैं। ये वर्क कैसे करता है, तो ये ट्रैक करता है चिल्ड्रंस को। अभी के केस में COVID-19 में देखें तो ये चिल्ड्रन जो अफेक्ट हुए हैं उनको जो है ट्रैक करेगा और चाइल्ड वेलफेयर कमेटी जो है इनको ट्रैक करेगी और देखेगी। या फिर जो पहले होता था कि बच्चे लॉस्ट हो जाते थे, कहीं खो जाते थे, या फिर कोई उनका अपहरण कर लेता था या फिर उनकी ट्रैफिकिंग हो जाती थी, तो इस केस में भी उन चिल्ड्रंस को रिस्टोर करके और उनको पेरेंट्स के पास ले जाना, उनके सही जो है देख रेख करने वाले के पास पहुंचाना, ये सारी चीज़ें जो है इन Bal Swaraj Portal की ये वर्किंग थी कि किस प्रकार ये लोग जो है चीज़ें करते थे। अब डाटा जो है वो COVID-19 से रिलेटेड जो जो सारी चीज़ें डेटा हैं, जो कलेक्शन हो रहा है और पोर्टल पे अपडेट हो रहा है, तो ये डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर और स्टेट ऑफिसर जो है आ, सभी बच्चों के लिए डेटा की एंट्री कर रहे हैं। जो Bal Swaraj Portal है वहाँ पे ये लोग जो है एंट्री कर रहे हैं। अब देखा जाए कि ये Bal Swaraj Portal और ये इनकी नंबर्स जो अभी प्रेडिक्ट की गई है कि दस हज़ार बच्चों को इमीडिएट नीड है कि इनको प्रोटेक्शन दिया जाए, और गवर्नमेंट मान रही है कि 577 बच्चे ही ऑर्फन हुए हैं। तो इन सारी चीज़ों के पीछे ये न्यूज़ क्यों बनी हुई है कि जो है बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटेक्ट किया जाए, इसलिए क्योंकि बच्चे जो है इस समय काफ़ी हाई रिस्क में हैं। हाई रिस्क में है, ट्रैफिकिंग में इस, इनको पुश किया जाएगा, इनका फ्लेश ट्रेड होगा, देह व्यापार होगा, और कमीशन जो है ये National Commission for Protection of Child Rights जो है NCPCR, इसने जो है कई बार ये सेवरल टाइम कंप्लेन किया है गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ के ख़िलाफ़ जो है कि ये लोग जो है इलीगल जो है डिटेल्स अदर एनजीओज़ को और प्राइवेट एंटिटीज़ को दे दे रहे हैं। और इलीगल जब ये डिटेल्स दे दे रहे हैं इलीगल तरीके से तो वहाँ से जो है एक आ, इनको जो है इनमें एनजीओज़ और प्राइवेट एंटिटीज़ ही इन्वॉल्व होते हैं जो कि ट्रैफिकिंग कराती हैं। क्योंकि गवर्नमेंट अथॉरिटी जो है यहाँ आप देख सकते हैं कि इन्हें कंप्लेन किया है कि ये लोग इलीगल व्यक्ति जो हैं उनको ये जानकारी दे दे रहे हैं डिटेल्स जो है ट्रांसफ़र कर दे रहे हैं जिससे बच्चे को वहाँ से किस प्रकार इनको क्या करना है, कैसे बेचना है, कैसे ख़रीदना है, ये सारी चीज़ें जो है इनकी प्लान हो जाती है। तो डेटा जो ये लोग ट्रांसफ़र कर रहे हैं इलीगल तरीके से बहुत ही गलत है, क्योंकि यही जो है ट्रैफिकिंग को बढ़ाएगा। अब देखें तो COVID-19 ने बहुत ज़्यादा लोगों को, सोसाइटी को बिल्कुल ही तहस नहस कर दी है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इफ़ेक्ट हो रहे हैं इससे और ट्रैफिकिंग बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है यदि गवर्नमेंट सही से टैकल ना करे। वैसे गवर्नमेंट ने कुछ स्टेप्स लिए हैं जो कि काफ़ी सराहनीय है, लेकिन उसमें भी कुछ रिसर्च और रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, जिससे कि जो है ज़मीनी लेवल पे जो बच्चे हैं उनको सही सहायता मिल सके। किस प्रकार डेटा जो है दोनों का काफ़ी वेरी कर रहा है, 577 उनका है, इनका दस हज़ार प्रेडिक्ट किया है, तो दोनों लोग के डेटा जो है काफ़ी वेरी कर रहे हैं। वो कैसे जो है एक भी बच्चा छूटे ना जो कि इस चाइल्ड ट्रैफिकिंग में फंस जाए, तो ये जो है ये गवर्नमेंट का काम है कि सारी चीज़ें जो है मेंटेन करे ताकि जो है बच्चे सुरक्षित रहें, क्योंकि बच्चे ही भविष्य होते हैं हमारे, और इन बच्चों के लिए गवर्नमेंट को स्पेशल जो इनका फंड है पीएम केयर्स फंड, उससे पैसे जो है निकाल के ये लोग ये सारी चीज़ों में इन्वेस्ट करें। तो आज के इस वीडियो में हमने देखा, ये एक क्वेश्चन था, आपको गवर्नेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस इस पे आ सकते हैं, या फिर आपको प्रीलिम्स बेस्ड भी क्वेश्चन आ सकते हैं, नेशनल जो NCPCR है इससे रिलेटेड, या फिर Bal Swaraj Portal को किसने बनाया है, किस तर्ज पे इसे बनाया गया है, तो Juvenile Justice Act 2015 के सेक्शन 109 में ये सारी चीज़ें लिखी गई हैं, इसलिए ये बना हुआ है, वर्किंग कैसे है इसकी, और ये सारी चीज़ें जो है आपसे पूछी जा सकती हैं बनाकर। तो बिल्कुल आप तैयार रहें चीज़ों को पढ़ के, और एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तो बिल्कुल रट लें, बिल्कुल करते रहें लगातार, और जो बेसिक बुक्स हैं उनको पढ़ते रहें, पॉलिटी जो हिस्ट्री और इकोनॉमी की बुक्स हैं उसको कंटिन्यूस पढ़ते रहें, और करंट अफेयर्स जो है उसको अपडेट करते रहें, इससे जो है आपकी तैयारी जो है तेज़ी से होगी। ज़्यादातर वीडियोस पे रिलाई न करें, वीडियो जो है टाइम वेस्ट करते हैं बिल्कुल। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके बुक्स पढ़ें, नोट्स पढ़ें और उनके नोट्स बनाएं, रटें, बिल्कुल प्रिपेयर रहें, क्वेश्चंस देखते रहें कि किस प्रकार क्वेश्चन पूछ रहे हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप उसको लगाते रहें, उससे एक क्लू मिलता है कि कहाँ से चीज़ें, क्या चीज़ें पूछी जा सकती हैं और कितनी पूछी जा सकती हैं, जो कि हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, और वही चीज़ें मैं पढ़ूँ और सारी चीज़ें जो है छोड़ दूँ। तो ये सारी चीज़ें थी जो हमने आज के इस वीडियो में देखा। मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।